Hello and welcome to my channel. आज हम ये देख रहे हैं Libra यानी तुला राशि के लिए अप्रैल 2023 में आप लोगों की लव लाइफ कैसे रहेगी, इसी को लेकर ये रीडिंग है। गर्ल्स बॉय सभी के लिए रीडिंग होगी। जो सिंगल है, मैरिड कपल्स हैं, या आप अगर किसी रिलेशनशिप में, तो आप सभी के लिए यहाँ रीडिंग और मैसेजेस होंगे। और देखते हैं आपके लिए क्या मैसेज है Libra टैरो डेक से। ये कार्ड्स आए हैं आपके लिए और काफ़ी कुछ मैसेजेस हैं। फर्स्ट अगर टैरो डेक के साथ स्टार्ट करें आपके लिए रीडिंग, तो यहाँ आपके लिए कार्ड आया है टू ऑफ सॉर्ड्स। आप में से कुछ लोग जेमिनी, Libra, एक्वेरियस के साथ रिलेशनशिप में हैं, यानी मिथुन, तुला और कुंभ आपके पार्टनर की राशियां हैं। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि Libra आप किसी दो राह पे खड़े हैं, या एक से ज़्यादा लोग आपके जीवन में हैं, या आप खुद थर्ड पार्टी हैं, या आपके लाइफ में थर्ड पार्टी है, ऐसा कोई सिचुएशन आपके साथ है और इसी वजह से आप क्लियर नहीं है अपने फ्यूचर को लेकर। और ये बहुत बड़ी दुविधा है आपके जीवन की इस मंथ में, स्पेशली आप सोचते हुए दिख रहे हैं इस बारे में, क्योंकि कहीं ना कहीं फ्यूचर आपको दिख नहीं रहा जिस पार्टनर के साथ आप हैं, कहीं क्लियरिटी वो नहीं देख पा रहे आप जो आप देखना चाहते हैं। इस तरह की सिचुएशन यहाँ दिख रही है और शायद बातचीत बंद है या आपके पार्टनर से आप बहुत कम बात कर रहे हैं, इस तरह का भी यहाँ दिख रहा है। मनमुटाव जैसी स्थितियां हैं अभी तक और ये थर्ड पार्टी की वजह से है, इसके काफ़ी चांसेस यहाँ दिख रहे हैं। और नेक्स्ट कार्ड भी ऐसा ही आया है, सेवन ऑफ कप्स। आप में से कुछ लोग वाटर साइन के साथ भी कनेक्शन में हो सकते हैं। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस, कर्क, मीन और वृश्चिक उनकी राशि है। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप जैसे पर्सन चाह रहे हैं शायद अभी आपको नहीं मिले हैं, या जो आपकी डिज़ायर है वो मिसिंग है और यही चीज़ यहाँ पे दिख रही है। अगर आप सिंगल पर्सन भी है तो काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं ऐसा लग रहा है। और अगर आप रिलेशनशिप में हैं तो भी जैसा आप चाह रहे थे ये रिश्ता वैसे ग्रो नहीं हो पा रहा है, या जो आप अपने पार्टनर से चाह रहे हैं शायद वो वैसा बिहेव आपके साथ नहीं कर पा रहे, या उतना उनकी तरफ से कह सकते हैं आपको जो एक्सेप्टेशंस हैं वो आपकी एक्सेप्टेशंस कहीं ना कहीं मिसिंग आपको दिख रही है। इस तरह की एनर्जीज यहाँ दिख रही है क्योंकि आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है रिलेशनशिप को, चाहे आपके मैरिज पार्टनर हो या आपके लवर हो, या अगर आप जिनके साथ भी रिलेशनशिप में है उनको आपने पूरा अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट एफर्ट दिया है, पर आपको बदले में वैसा नहीं मिल पा रहा है। इसलिए आपको लग रहा है कि आप जो चाहते हैं, जो आपकी डिज़ायर है वो मिसिंग है और ऐसा आपको दिख रहा है। और यहाँ नेक्स्ट कार्ड आया है आपके लिए सिक्स ऑफ कप्स का, तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि वाटर साइन की एनर्जी बहुत स्ट्रांगली आई है। कुछ लोग ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, कुछ लोग सोलमेट जर्नी में हैं और जो सिंगल पर्सन है उनके लिए ऐसा कोई रिलेशनशिप आ सकता है जो आपके चाइल्डहुड फ्रेंड रहे हों या कुछ लोगों के लिए एक्स भी बैक होते हुए दिख रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि आपकी जिनके साथ कुछ मेमोरीज है, यानी वो आपके नेबर रहे हो सकते हैं, पड़ोसी रहे हो सकते हैं, या जिनके साथ आपने स्कूलिंग कॉलेजिंग की हुई हो सकती है, वो आपके क्लासमेट इस मंथ में आपसे फिर से कनेक्ट हो इस मंथ में, उसके चांस हैं। या पहले से आप जिनको जानते हैं उनके साथ ही आप दोबारा रिलेशनशिप, फ्रेंडशिप या एक स्टार्टिंग आपके लिए आ रही है। और यहाँ कुछ लोगों के लिए पास्ट लाइफ कनेक्शन भी स्ट्रांगली दिख रहा है, क्योंकि सिक्स ऑफ कप्स ये बताता है कि पास्ट लाइफ कनेक्शन जो है उससे रिलेटेड भी कुछ चीज़ें इस मंथ में आपके साथ होगी। हो सकता है आप अपने पास्ट लाइफ लवर से मिलें इस मंथ में फर्स्ट टाइम, ऐसा भी दिख रहा है। और कुछ लोग ऑलरेडी इनके साथ कनेक्शन में हैं और उस चीज़ से रिलेटेड साइंस भी आप इस मंथ में देखेंगे। और नेक्स्ट कार्ड आपके लिए जैसा आया है नाइन ऑफ सॉर्ड्स। कुछ लोग जेमिनी, Libra, एक्वेरियस के साथ रिलेशनशिप में है, एयर साइन के साथ, मिथुन, तुला और कुंभ उनकी राशि है। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि आपको बहुत परेशानी भरा समय देखना पड़ा है। आपके पार्टनर ने आपके साथ शायद चीटिंग की है या कुछ आपके साथ ऐसा किया है कि आप बहुत निराशा, परेशानी, अवसाद जैसी स्थितियों में चले गए अभी तक और काफ़ी दुख आपने उठाया है। और अगर आप एक सिंगल पर्सन भी हैं तो काफ़ी आपने चैलेंजेस फेस किए हैं अपनी लाइफ में और इसी वजह से आप काफ़ी अपने आप को लो एनर्जी में यहाँ देख रहे हैं। कुछ Libra के लिए ऐसा भी लग रहा है। और यहाँ जैसा कार्ड आया है द मून का कार्ड है, तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि जिनके साथ आप रिलेशनशिप में हैं उनके लिए आपकी फैमिली रेडी नहीं है या कहीं ना कहीं मनमुटाव जैसी स्थितियाँ इस वजह से है क्योंकि उनकी मदर की तरफ से या आपकी मदर की तरफ से कोई इशू है, यानी आपके रिश्ते के लिए कहीं ना कहीं आपकी फैमिली एग्री नहीं है, स्पेशली मदर। और यहाँ आप देख रहे हैं वाइट एंड ब्लैक वुल्फ, तो आप लोगों के जो कह सकते हैं पर्सनैलिटीज़ है आपके पार्टनर की और आपकी, उनमें बहुत डिफरेंस है। आपके सोचने का तरीका बिल्कुल अलग अलग है, पर फिर भी आप एक साथ हैं। पर यहाँ आपकी मदर रिलेटेड इश्यूज दिख रहे हैं कि आपकी लव लाइफ इफेक्टेड है आप मदर रिलेटेड इश्यूज से, और इसी वजह से आप काफ़ी ओवर थिंकिंग में हैं, बहुत ज़्यादा सोचे जा रहे हैं, रातों को आप जाग रहे हैं, नींद भी आपकी डिस्टर्ब चल रही है और बहुत बेचैनी जैसा अनुभव करते हुए आ रहे हैं। और ऐसा आपकी मदर रिलेटेड इश्यूज, चाहे वो आपकी हो या आपके पार्टनर की मदर हो, उनकी तरफ से आपको यहाँ काफ़ी कुछ एनजाइटी, परेशानी जैसा रहा है अभी तक, ऐसा भी दिख रहा है। और यहाँ पर फुल मून है तो फुल मून डे तक आपको कोई ना कोई पॉजिटिव न्यूज़ मिलेगी। इस मंथ में आपके लिए कुछ चेंजेस होंगे और इस वजह से आप इस स्थिति से बाहर निकल पाएंगे। और नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है नाइट ऑफ कॉइन्स का कार्ड है तो टॉरस वर्गो कैप्रिकॉर्न भी कुछ लोगों के पार्टनर हैं, यानी वृषभ राशि, मकर राशि, कन्या राशि के आपके पार्टनर हैं। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि ये फाइनेंस से जुड़ा काम करने वाले कोई बहुत ही खूबसूरत डिसेंट पर्सन आपसे जुड़ सकते हैं इस मंथ में। कुछ लोगों के लिए मैरिज प्रपोजल हो सकता है, कुछ लोगों के लिए एक फ्रेंडशिप हो सकती है, जनरल कनेक्शन भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए। और यहाँ ऐसा दिख रहा है और ये आपकी लाइफ में इस मंथ में आपसे कनेक्ट होंगे अप्रैल के मंथ में, ऐसा दिख रहा है। और यहाँ अगर wisdom of hidden realm oracle deck से कार्ड देखें तो फर्स्ट कार्ड आया है द एरो मास्टर का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि हिटिंग द मार्क, इंटेंशंस और डिटैचमेंट जी आपके साथ ऐसे कोई पर्सन जुड़ सकते हैं जो स्पोर्ट्स पर्सन हो और बहुत ही समझदार, इंटेलिजेंट और सक्सेसफुल ही होंगे। और नंबर टेन आया है तो इनके साथ आप बहुत फुलफिलमेंट फील करेंगे और ये अपने काम में बहुत कह सकते हैं इनको बहुत बड़ी सक्सेस अचीव्ड है ऑलरेडी। इस तरह के कोई पर्सन आपसे जुड़ सकते हैं और ये हो सकता है थोड़ा सा आपको लगे कि ये भावुक नहीं है, अनइमोशनल टाइप के लग सकते हैं, इनको आसानी से अटैचमेंट किसी से नहीं होता, पर ये एक समझदार लॉयल पर्सन है। और ये कुछ लोगों के लिए एक फ्रेंडशिप हो सकती है, कुछ लोगों के लिए मैरिज प्रपोजल हो सकता है और कुछ लोगों के लिए एक लव प्रपोजल भी हो सकता है आपका इनसे मिलना। और यहाँ और नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है the hawk prince, spirit communication, paying attention. और यहाँ इलेवन नंबर दिया गया है तो यहाँ आपके लिए ऐसा लग रहा है कि आपको बहुत सारे मैसेजेस यूनिवर्स सेंड करेगा Libra इस मंथ में, स्पेशली आपके लिए जो आपके क्वेश्चंस हैं उनके आंसर आपको इस मंथ में मिल जाएंगे। पर यहाँ आपको ध्यान देना होगा उन साइंस पे ताकि आप समझ सकें कि आपके लिए क्या सही है, गलत है। और कुछ आपके लिए सपोर्टिव यहाँ एनर्जीज यूनिवर्स की तरफ से दिख रही है आपको। कुछ चीज़ों के लिए कह सकते हैं मैसेजेस दिए जा रहे हैं जो आपके लिए बहुत खास होंगे और उनको आपको समझने की कोशिश करनी है। और जो लोग ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं या अगर जर्नी में नहीं भी हैं तो हो सकता है आप अपने ट्विन फ्लेम के बहुत नज़दीक हैं पर शायद आप उन्हें समझ नहीं पा रहे, उन्हें जान नहीं पा रहे, तो इससे रिलेटेड भी कुछ आपको साइंस मिल सकते हैं और आपको उन्हें समझदारी से समझने की कोशिश करनी है क्योंकि ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट मैसेजेस हो सकते हैं इस मंथ में, ऐसा भी दिख रहा है। और यहाँ हॉक प्रिंस का कार्ड बता रहा है कि यहाँ कुछ आपको इस इससे रिलेटेड जब मैसेज मिलेंगे तो हॉक आपके आसपास हो, इस तरह का भी यहाँ दिख रहा है। और यहाँ नेक्स्ट कार्ड आया है द स्पाइरल डांसर का कार्ड है और यहाँ ऐसा लग रहा है कि लाइफ में बहुत कुछ मैजिकल होने वाला है इस मंथ में, जो आपने एक्सेप्ट भी नहीं किया था वो चीज़ें आपके लिए हो सकती है, जो आपने सोचा भी नहीं था वो सब चीज़ें आपके लिए होने वाली है इस मंथ में। सब कुछ मैजिकल तरीके से आपके लिए बहुत आ, कह सकते हैं चेंजेस आ रहे हैं और ये चेंजेस बहुत हैप्पी चेंजेस होंगे जो आपको बहुत बड़ी रिलीफ देंगे। जैसे नंबर फाइव भी आया है, आप फिर से लाइफ को बहुत इंजॉय करने लगेंगे, खुश रहने लगेंगे और जो मैनिफेस्टेशन आपने किया है अभी तक वो वेस्ट नहीं जाएगा। जो दुआएं आप मांग रहे हैं भगवान से, जो प्रार्थना मांग रहे हैं वो आपकी प्रार्थनाएं पूरी हो सकती है इस मंथ में, ऐसा लग रहा है। और ये चीज़ आपके लिए एक सरप्राइज की तरह होगी। और यहाँ नेक्स्ट कार्ड आया है द चेस क्वीन का। द चेस क्वीन का कार्ड है तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि ये भी आपसे जुड़ सकती हैं। ये बहुत लॉयल होने के साथ साथ बहुत इंटेलिजेंट हैं और यहाँ हो सकता है ये थोड़े से इंट्रोवर्ट हों और ये ऐसा लग रहा है कि इनसे आपका मिलना जो है वो यूनिवर्स की स्ट्रेटजी होगा और ये बहुत समझदार और बहुत क्लेवर हो सकते हैं और इनकी समझदारी जो है वो लाइफ में आपको भी बहुत मोटिवेट करेगी या इनका साथ आपको लाइफ में कुछ नई चीज़ें एक्सप्लोर करने में मदद करेगा और करने वाले हो सकते हैं। इस तरह से आप इन्हें जान सकते हैं। और नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है द डायमंड ड्रीमर का, मटेरियल वेल्थ और ट्रू प्रॉस्पेरिटी। जी आपके लिए अबंडेंस लिखा है Libra. तो इस मंथ में आपके लिए पैसा काफ़ी आने वाला है। कुछ लोगों के नए जॉब लग सकते हैं और कुछ लोग नया प्रोफेशन स्टार्ट कर सकते हैं। तो जो भी आप कुछ नया स्टार्ट करेंगे वो बहुत अच्छा आपको रिजल्ट उस मंथ में, इस मंथ में मिलने वाला है। यानी पैसा काफ़ी आ रहा है आपके पास, वेल्थ प्रॉस्पेरिटी आपके लिए बढ़ रही है और आप इस चीज़ को कह सकते हैं बहुत अपनी लग्जरी को बढ़ते हुए देखेंगे इस मंथ में, ऐसा लग रहा है। जो सपने आपने देखे हैं वो सारे सपनों में से कुछ सपने आपके पूरे हो सकते हैं या उन सपनों को पूरा करने के लिए रास्ता आपको इस मंथ में मिलने वाला है, ऐसा दिख रहा है। और नेक्स्ट कार्ड आया है द डेजर्ट प्रिंस का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप ऐसे डेजर्ट एरिया में रहने वाले एक बहुत ही खूबसूरत स्ट्रांग पर्सनैलिटी के पर्सन से मिल सकते हैं जो लियो हो सकते हैं कुछ लोगों के लिए और ये डेजर्ट एरिया से हैं, इस तरह से आप इन्हें जान सकते हैं और बहुत इंटेलिजेंट, समझदार और वहीं ये बहुत करेजियस पर्सन हो सकते हैं। और 19 नंबर आया है तो ये इनका बर्थडे डेट हो सकता है या ये वो डेट हो सकती है जब इनसे फर्स्ट टाइम आप मिलें। और जैसा कुछ लोगों के लिए मैरिज प्रपोजल हो सकता है, कुछ लोगों के लिए इनकी फ्रेंडशिप आपके लिए आ सकती है और कुछ लोगों के लिए एक लव प्रपोजल भी हो सकता है, ऐसा दिख रहा है। और यहाँ अगर हम देखें ओशो जैन कार्ड से तो क्रिएटिविटी का कार्ड आया है पर ये रिवर्स में आया था। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप बहुत क्रिएटिव पर्सन हैं, बहुत इंटेलिजेंट हैं, आपके अंदर सृजनात्मक शक्तियाँ काफ़ी हैं, आप बहुत हार्ड वर्किंग हैं Libra. पर यहाँ कुछ लोगों के इंटरफेयर की वजह से आपकी क्रिएटिविटी, आपकी कह सकते हैं जो सृजनात्मकता है, आपकी जो वर्किंग कैपेसिटी है वो आप इफेक्टेड होते हुए दिख रहे हैं। और ये कोई पर्सन हो सकता है जिसका बहुत कंट्रोल है आपकी लाइफ में, जैसा नेक्स्ट कार्ड आया है कंट्रोल का, तो किसी कंट्रोलिंग पर्सन की वजह से आप बहुत इफेक्टेड हो रहे हैं, आपकी लव लाइफ इफेक्टेड है। और ये कोई भी पर्सन हो सकता है जिसका इंटरफेयर बहुत है। कुछ लोगों के लिए ये आपके पार्टनर के कोई कॉमन फ्रेंड हो सकते हैं, कोई थर्ड पार्टी हो सकती है या ये कोई भी उनका फैमिली मेम्बर हो सकता है जो बहुत कंट्रोलिंग है और उसी की वजह से आपकी लव लाइफ इफेक्टेड है, आपकी क्रिएटिविटी भी इफेक्टेड हो रही है। आप बहुत खुल के अपनी कह सकते हैं एनर्जीज का, अपनी वर्किंग कैपेसिटी का पूरा यूज़ नहीं ले पा रहे, ऐसा दिख रहा है। तो किसी का कंट्रोल इशू यहाँ दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है कि बहुत कंट्रोल में आप रह पा रहे हैं और इसी वजह से बहुत दबाव महसूस कर रहे हैं। पर नेक्स्ट कार्ड आपके लिए बहुत अच्छा आया है, ऑर्डनरीनेस। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि इतना कुछ होने के बावजूद आप लाइफ में अपने लिए रास्ते ढूंढ लेंगे और बहुत सारी खुशियाँ आप इस मंथ में अपने लिए देखने वाले हैं, क्योंकि यहाँ आप जीवन को एक साधारण तरीके से जीते हुए भी बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ों में आप खुशियाँ ढूंढने वाले हैं। यहाँ आप देख रहे हैं फ्लावर्स बहुत है, तो अपने लिए हैप्पीनेस, पीस और बहुत सारी अबंडेंस आप अपने लिए देख पाएंगे। नंबर एट आया है तो जस्टिस भी आपको मिलेगा। तो आपके लिए अगर हम देखें जो पर्सन आ सकते हैं इस मंथ में, उनकी इनिशियल्स, ज़ोडिएक साइन और आपके पार्टनर की तरफ से मैसेज। इनिशियल्स अगर हम देखें, बी नाम से हो सकता है आपके पार्टनर का नाम, कुछ लोगों के लिए ई, पी, एफ, टी। और उनकी ज़ोडिएक साइन अगर देखें तो पाइसिस, मीन राशि के, एक्वेरियस, कुंभ राशि के हो सकते हैं। कुछ लोगों के पार्टनर जेमिनी हो सकते हैं, कुछ लोगों के टॉरस हो सकते हैं, वृषभ राशि के। आपके पार्टनर की तरफ से मैसेजेस देख रहे हैं। It's too difficult for me to come forward, जी वो आपके सामने आने से डर रहे हैं। I could be your hero baby, और I am trying to think of what I want to say to you. वो कुछ प्लान कर रहे हैं कि वो आपसे क्या कहें। शायद कुछ लोगों के रिश्तों की स्टार्टिंग अभी होने लिखी है। और I am trying so hard to figure out how to make it work between us. जी वो चीज़ों को समझने का प्रयास कर रहे हैं कि कैसे चीज़ें आपके लिए ठीक और बेहतर हो सके। You broke my heart. जी हो सकता है आपने किसी को रिजेक्ट किया है तो उनकी भी एनर्जीज है कि आपने उनका दिल तोड़ा है। Even though I don't show it, but I am sorry for how things went between us. जी वो आपसे सॉरी मांग रहे हैं, उन्होंने शायद कुछ किया है आपके साथ, कुछ आपके बीच में हुआ है। और यहाँ यही सब मैसेजेस थे आपके लिए और यही रीडिंग थी। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. Have happy month Libra.